प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने आज साल 2022 की अपनी पहली मन की बात पेश की और केंदर सरकार के विविद योजनाओं के साथ ही हालिया गुजरेल लोकतंतर दिवस से जुड़े तमाम अनभों को साज़ा किया नईमबई के सानपड़ा प्रभाक्ष यत्तर में इस कारिकरम का सीधा प्रशारण दिखाया गया जिसका इंतजाम बीजेपी वानेता पांडूरंग आमले ने किया था इस उसर पर बीजेपी के जिला महामंत्री विजय घाटे ने नईमबे मनपा चुनाओ और वाड समरचना को लेकर कारिकरताओं का प्रभोधन भी किया देखे रिपोर्ट प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज देशवासियों से साल 2022 की अपनी पहली मन की बात पेश्च की और केंद्र सरकार की विविद योजनाओं से लाभानमी थोरह नागरिकों के साथ हुए समवात को साजा किया सान पाड़ा प्रभाक्षी अत्तर में इस कारक्रम का सीधा प्रसारण दिखाया गया जिसका इंतजाम बीजेपी युवानेता पांडुरंग आमले ने किया था यहां तमाम नागरिकों और कारकरताओं ने पी-म के मन की बात सुनी इस उसर पर बीजेपी के जिला महमंत्री विजेगाटे ने नौइमबई मन पाचुनाओं के लिए घोसित होने वाले वार्ड सरनरचना को लेकर कारकरताओं का प्रबोधन किया और जीत की तयारी में जुटने का आहवान किया वहीं युवा समाज सेवी पांडूरंग आमले ने अपने जनसेवी कारियों की जानकारी साजा की इस दोरान साई भक्त महिला बचत गट की ओर से तमाम महिलाओं को धना देश का वितरन भी किया गया इस उसर पर बीजेपी युवानेता पांडूरंग आमले और जिला महमंत्री विजय घाटे ने क्या कुछ कहा आईए सुनाते हैं आज सानपाडा में मन की बात का प्रक्षेपन हो गया तो यहां के रिक्षा चालक है यहां पे बूत अद्धेक्षे बूत की समीतिया है उनके साथ हम लोग बैठके आज मन की बात का कार्यकरम हमने प्रसारीत किया हुआ था उसको सब ने लाब ले लिया कुछ ना कुछ सिखने को मिला क्योंकि आने वाले वक्त में बजेट भी आने वाला है तो उसके लिए भी समोधन करना कार्यकरताओं को मार्ग दर्शन करना यह जिल्ला माहमंत्री के नाते मेरा दाइत्व है और कर्तव भी है वो हमने पूरा किया आज दुसरा कारेक्रम ये हो गया कि यहाँ पे बचद गठ के लिए अलग-अलग विवस्ता है पांडरंग जी आमलाक जी के माध्यम से यहाँ पे लागू की गई है जिसके अंदर उन्होंने जो भी पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है उसके लिए एक अच्छा-खासा इंट्र घर पे जाने वाले हैं जहाँ पे शानपाड़ा में 8500 घर का उद्देश है रखा हुआ है जिनकी लिस्ट आज फाइनल की गई तो आने वाले वक्त में जैसा शेडियूल मिलेगा बजेट टिकलेर होने के बाद तो यहाँ पे 8500 आदमी लोगों के घर पे कुटुमब को मिल के लिए हम लोग प्रसान कर रहे हैं और अपना मारका दर्शन लोगों के पास से ले रहेगे क्या सुचना है उनकी मान आने वाले चुनाओं के लिए इसका सारा हम लोग जायजा ले लेगे 2022 की आज यह पहली मन की बात थी आज हमने सानपाड़ा में हमारे ओफिस में बड़े पहिमाने पर हमारे हापे हमारे हित्चिन तक हमारे फ्रेंड्स हमारी महिला कार्य करता मन की बात के लिए आये थे तो बहुत अच्छा मारका दर्शन हमें पंतपदान नरंदी जी मोधी इनकी तरफ से मिला और उसके बाद हमारे महामंत्री घाटे जी ने भी अच्छा मारका दर्शन हमारे प्रभाग के सारे समुदाए को दिया हमारे महिलाओं को दिया इसके अलावा आज हमने साही बड़े महिला बचदगट की जो स्तापना की थी और हमने जो कमिन्टमेंट कि सारे बचदगट के मैलाओं को हम लोग एक भेट सोरुब या तो फिर उनका जो भी जम्मा पुंजी होता है उसके ओपर हम लोग एक दस तक का इंट्रेस्स हम लोग देने वलते उसका पहला बुकतान आज हमने सब बचदगट को हमने दिया है यहां के सानी नागरिकों ने भी मन की बात का परशारन इंतजाम करने पर खुशी जताई और कहा कि युवा समाज सेवी पांडूरंग आमले जिस तरह प्रभाक्षियत्तर में विकास और जनसेवी उपकरम चला रहे हैं वह सरानी है इसलिए जनता उन्हें समर्थन जरू आमले जी जो काम कर रहे हैं वो बहुती अमेजिंग काम इस एरिया में कर रहे हैं ना केवल यहां के लोगों को सारी योजनाओं के बारे में वो अवेर करते हैं बट क्या काम हो रहे हैं हमारी सेंट्रल गवर्मेंट के द्वारा लोगों के लिए उन सभी के बारे में अवे करते हैं जिससे यहां पे आने वाले ऐसे लोग भी जो कभी जिनके घर में टीवी नहीं है या जो बाहर घूमते रहते हैं किसी काम की वज़ा से वो भी यहां पे आके इस कारेक्रम को सुन सकते हैं तो यह बहुत अच्छी बात है उन लोगों को भी बहुत अच्छा लगा कि क इस एरिया में तो इट इस सो गुड कि वो यहां के लोगों के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसके पहले भी मैंने देखा गार्डन की बात हो गार्डन को डेकोरेट करना हो वो करवाना हो लोगों के घर में खाना पहुंचाना हो लोग कोविड के टाइम पर वैक्सिन जाँ में कå dönुओों की लिए इस सो गार्डन की बार्डन की बार्रूं आडने की बार्म।